जय माता दी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर एक नए ब्लॉग में। और अभी ब्लॉग की शुरुआत मैं कर रही हूँ सुबह के टाइम से। अभी आई हूँ खेत में घास लेने के लिए और घर का जो भी काम है, गोबर उठाना, रोटी बनाना, झाड़ू पोछा सब कुछ करके आ गई हूँ। तो अब मुझे काटनी है घास और घास आजकल मुझे थोड़ी ज़्यादा काटनी पड़ती है क्योंकि मैंने आपको कहा था ना कि मैंने दूसरी नई गाय ली है, दूसरी नहीं है वो पांचवी है, तो <laughs> उसके लिए भी काटना पड़ता है और उसके साथ में छोटा सा बच्चा है। आज आपको मैं पूरी डिटेल बताऊंगी उसकी, कहाँ से लाई है, कितना दूध देती है, कैसी है, और गाय को भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। आपने मुझे ज़रूर बताना कि कैसी है, आपको कैसी लगी। मुझे अच्छी लगी थी, मैंने ले ली। और आप लोगों ने चेतन और वंशु की तबीयत के बारे में पूछा है, तो वंशु की तबीयत ना पहले से काफ़ी बेटर है और चेतन की तबीयत ख़राब है क्योंकि उसकी जो बाजू है वो फ्रैक्चर हो चुकी है। कल हमने उसका एक्सरे करवाया था तो एक्सरे में पता चला है कि ये जो पीछे कोनी वाली हड्डी होती है यहाँ से, वो उसकी टूट चुकी है। आज संडे था और कल उसका प्लास्टर होगा उसकी बाजू का, तो अब देखते हैं आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। आप सभी लोग दुआ कीजिएगा कि दोनों बच्चे मेरे जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाएं। और साथ में आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करूंगी कि प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और जो लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, शेयर करते हैं, सपोर्ट करते हैं, उन सभी लोगों का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ में माफ़ी चाहती हूँ, आजकल आप लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई नहीं दे पा रही हूँ क्योंकि आजकल मैं बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हूँ। मम्मी की तबीयत भी ख़राब चल रही है और घर में भी बस ऐसे उथल पुथल मची हुई है। रोज़ रोज़ की भाग दौड़ करके ना थक जाती हूँ। और आज मेरे भी सिर में दर्द हो रही है, आंखें लाल हो रही है और मेरे सिर में जब दर्द होती है ना तो सच में मुझे ना कुछ भी नहीं दिखाई देता, आंखें भी ऐसे लगता है, सिर ऐसे लगता है जैसे गोल गोल घूम रहा है। पर फिर भी घास तो काटना ही पड़ेगा। वैसे तो पतिदेव जी हेल्प करवा देते हैं आजकल, वो भी घर में, आपको पता है कि बच्चे बीमार है और ऐसे में मैं अकेली हूँ घर में, मम्मी भी बीमार है तो बहुत मुश्किल हो जाती है पशुओं का करना, बच्चों का करना, घास लाना। तो वो भी घर में ही है और उनकी जो जहाँ पे वो काम करते थे ना वो भी छूट गया है क्योंकि उनको काफ़ी दिन हो गए घर में। पहले डेथ हुई तो डेथ की वजह से वो घर में रहे, जिसकी वो गाड़ी चलाते थे। इतने दिनों तक कोई भी जो मालिक होता है ना वो अपनी गाड़ी खड़ी नहीं कर सकता, तो उन्होंने भी दूसरा ड्राइवर ढूंढ लिया है और पतिदेव जी घर पे ही है। तो देखते हैं कैसे कैसे क्या क्या होता है, जो भी होगा भगवान ने जैसा भी हमारी किस्मत में लिखा होगा ना वही सब होगा। फटाफट से ज़्यादा बातें नहीं करूँगी, घास काट लेती हूँ और फिर आपको गाय भी दिखानी है मुझे। चोर यहाँ पे है, ये कर रही है चोरी। तो मैंने जिसके पास ना जो हमारे पशु चरने जाते हैं वो किसी और के पास छोड़े हुए थे और इसका हाल देखो, इसने ना हमारे खेत में हमारी फसल को नुकसान कर दिया। और ये मेरी है गाय और खेत भी हमारा ही है और चोरी भी हमारे ही। तो और पशु पता नहीं कहाँ है और ये यहाँ पे कैसे पहुँच गई है, पता लगाना पड़ेगा इसका।
और ये सच में बहुत चोर है, कहीं भी अगर नज़र ना इधर उधर चली जाए तो ये डायरेक्टली खेत को आ जाती है और इसको पता है कि क्या कहाँ पे क्या चीज़ लगी हुई है। और ये पता है क्या खा रही थी आज, ये खा रही थी, ये देखिए जो रौंगी की नहीं होती, रौंगी जो दाल होती है वो उसकी है बेल, और इसमें ना रौंगी लगना स्टार्टिंग हो गई है, ये देखिए। तो ये इसने पूरा उजाड़ दिया यहाँ पे, और ऐसे लग रहा है ना जैसे कि मानो ये उथर फुथर बंदरों ने की हो, पर ये बंदरों की हरकत नहीं है, ये मेरी इसकी हरकत है अंकु की। ओए अंकु, क्या है ये भला, क्या है ये? और लोग कहाँ हैं तेरे साथ वाले, और लोग कहाँ हैं? हम्म तू यहाँ पे क्यों आ गई? हम्म तेरे को नहीं पता भाई हमने भी कुछ खाना है जिन्होंने लगाया हुआ है। हम्म गंदी कहीं की। चल चल आगे चल, चल परे को। तो ये ना अकेले नहीं आई है, इसकी बेटी भी इसके साथ में, और ये माँ बेटी दोनों चोर है। पशुओं को छोड़ के ना खेतों की तरफ, जंगल को छोड़ के खेतों की तरफ है। चल आगे चल परे को। शौर्य ठहर जा तू भी, रुक, तेरी भी क्लास लगेगी अभी। तो ऐसे छोड़ने पड़ते हैं आजकल मुझे पशु ना लोगों के पास। वैसे तो आज ही छोड़े मैंने, क्योंकि आज ना पतिदेव जी घर गए, यानी कि ससुराल गए हुए, तो आज पशु मैंने किसी और के पास छोड़े हैं। वैसे तो आजकल पतिदेव जी भी घर पे ही है, वो भी कहीं नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि घर में बच्चों की कंडीशन भी ठीक नहीं है और मम्मी भी ठीक नहीं है। और ये ना ये ये जो गाय है ये इसकी बेटी है, ये देखो यहाँ, ये दोनों चोरी कर रही है। हम्म, चल चलो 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 घर जाना, जाना ही नहीं अब। तो इनको मैं यहाँ से परे कर देती हूँ और <clears throat> बाकी मुझे ना अभी घास काट लेनी है थोड़ी बहुत, क्योंकि आज मैं अकेली हूँ घर पे। अभी मैं पहुँच गई घर पे घास लेकर के। घास को हमने
छोड़ा अपने जहाँ पे हम घास रखते हैं वहाँ पर, और उसके बाद में मुझे पिलाना है गाय को पानी और इसे नहाना है। बाकी जो मेरी दो गाय हैं ना, उनको मैंने सुबह ही नहला दिया था और <clears throat> ये एक बची है दोनों माँ बेटी, तो इसको भी नहला लेती हूँ और पानी पिएगी। और साथ में ना इसको धुआँ लगाया है क्योंकि मक्खियाँ और मच्छर होते हैं ना, हालांकि हमारे यहाँ पे इतने होते नहीं हैं, फिर भी हम पशुओं के पास धुआं लगा करके रखते हैं, चाहे सुबह हो या फिर शाम का टाइम हो। और पानी पिलाने के बाद अभी इसको नहाऊंगी। और मैंने आप लोगों से कहा था ना कि मैं आप लोगों को जो मेरी नई गाय है उसको मैं दिखाऊंगी, तो यही है वो नई गाय जो मैंने लाई थी। और इसको लाए हुए अभी ना सत्रह अठारह दिन हो गए हैं और ये ताज़ा मतलब ताज़ा ब्याई हुई है। और ये जो बछड़ी है ये करीब करीब एक महीने की होने लगी है। और इसके जो सींग है ना वो मैंने यहीं पे बनवाए थे, जब मैंने इसको लाया था तो इसके सींग भी बने हुए नहीं थे। और ये रही गाय। और ये जो गाय है ना ये काफ़ी कमज़ोर थी जिस टाइम मैंने इसको लाया था, अब तो ये काफ़ी अच्छी हो गई है देखने लायक, क्योंकि आपको पता है आपने मेरे जो और पशु है ना वो देखे होंगे आपने, सभी पशु मोटे तगड़े हैं। बाकी मुझे ना इसकी जब हड्डियाँ दिखती है ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता ऐसे पशु पालना। और ये गाय कितने की है, घर तक आते आते कितने की हमें पड़ी है और कहाँ से हमने लाई है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगी। पहले मुझे आप ये लोग बत-, आप लोग ये बताइएगा कि आपको कैसी लगी गाय। और ये इसके साथ में बछड़ी है। और ये जो गाय है ये हमें घर तक आते आते तीस हज़ार की पड़ी है। और ये उन्होंने बोला था कि ये चौदह लीटर दूध देती है, पर इसने चौदह तो पूरा नहीं किया मेरे पास घर में आकर के, पर बारह से चौदह के बीच में ये दे देती है, यानी कि छः साढ़े छः सुबह और छः साढ़े छः शाम के टाइम को दे देती है। और <clears throat> ये हमने व्यापारी से मंगवाई थी और उसको मैंने ना पहले काफ़ी दिन पहले बोला हुआ था कि मुझे गाय देखना, फिर हमारी बात फ़ोन पे हुई हुई और वो हमें फ़ोन करके घर ही छोड़ गए थे, हमने सिर्फ उसको पैसे दिए। और अब एक और बात, ये गाय मेरी, मैं मेरी मेरी तो बोल रही हूँ ना, पर ये मेरी तब होगी जिस दिन मैं इसके पैसे पूरे कर लूँगी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि गाय कितनी महंगी आती है आजकल, और तीस हज़ार की जो रकम है वो कोई छोटी मोटी रकम नहीं है। तो ये उस दिन मेरी होगी जिस दिन मैं इसके पैसे पूरी कर लूँगी। अभी तो ये एक हिसाब से लोन के ऊपर है और मुझे इसकी लोन की जो किस्तें हैं वो चुकानी है। और मामी जी नीचे से कुछ मुझे बोल रहे थे, ये नीचे वाला जो घर है ना ये हमारे मामी जी का है, तो ये मुझे कुछ नीचे से बोल रहे थे, अब ध्यान नहीं आ रहा क्या बोल रहे हैं। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि मुझसे जिसने भी गाय बेची है मुझे, उसने मुझसे कहीं ज़्यादा पैसे तो नहीं ले लिए या फिर मुझे उसने ठग तो नहीं दिया। वैसे मुझे अच्छी लगी और बेचारी शरीफ है। बस पशु ना शरीफ चाहिए होता है, क्योंकि मेरे ना ज़्यादातर जो मैं घर के बाहर भी चली जाती हूँ तो बच्चे भी काम कर लेते हैं, मम्मी भी काम कर लेती है, बाहर पानी वगैरह रख देते हैं पशुओं को। तो पशु ऐसा होना चाहिए कि वो शरीफ हो। फिर दूध हम पे डिपेंड करता है, वो कितना दूध देता है और हम कितना बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं, वो हम पे डिपेंड करता है। और एक पशुपालक को पता होता है कि किस तरह से पशुओं से दूध निकाला जाता है और किस तरह से उसकी केयर की जाती है। और ये गाय जो है ये मेरी पांचवी गाय है जिसको मैं लेकर के आई हूँ, आप लोगों को भी मैंने दिखा लिया।
और ये मैंने इसलिए लाई थी ना कि मेरे घर में जो मेरी गाय है ना, तीनों गाय मेरी आजकल प्रेग्नेंट है और उनको छठवां, सातवां सातवां महीना है। आप लोगों को पता है कि छठवें, सातवें सातवें महीने में जो पशु है जिसकी डिलीवरी होनी होती है ना, उसका दूध कम हो जाता है। तो मेरे घर में दूध की कमी हो गई थी और बच्चों के लिए भी दूध पर्याप्त नहीं था, जो हम बेचते हैं वो भी पर्याप्त नहीं हो रहा था। तो इसी के चलते ना मैंने इसको ख़रीदा हुआ है। और आपको पता ही है हमारी इनकम का जो सोर्स है ना वो कहीं और से नहीं बल्कि दूध से ही होता है। थोड़ा बहुत जो भी बचता है वो हम डेयरी वालों को दे देते हैं। तो आप लोगों को मेरी आज की जो वीडियो है वो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। इसको मैंने नहला दिया और इसकी बेटी को अब नहला लेती हूँ। फिर उसके बाद में ना मुझे इसको थोड़ा सा तारा मीरा देना है चाटने के लिए और उसके बाद में मैं इसको बांध दूँगी अंदर। और फिर मुझे ना वो गाय लानी है जो कि जंगल में छोड़ी हुई है। करते हैं ब्लॉग को।